Today's topic factor of cervical spine. जो आज का हमारा पॉइंट रहेगा उसमें हम डिस्कस करेंगे Cervical spine के x ray करते समय Factor का यूज क्या रखें, मतलब कि जो Kvp and mas रखा जाता है वह कितना रखा जाता है। यह वीडियो पाँच से सात मिनट की होने वाली है। इसमें आपको Cervical spine के Factor के रिगार्डिंग जितने भी डाउट है वह सारे इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। वीडियो की शुरुआत करते हैं। आपके सामने एक कॉलम दिखाई दे रहा है जिसमें कुछ साइज लिखे हुए हैं, जैसे XL, L, M, S, XS, baby और लास्ट में एफएफडी मेंशन है। अब यहाँ पे एक एक पॉइंट करते हैं। पहले हम मशीन के नाम लिख देते हैं, जैसे कि सबसे पहले 800 एम है, दूसरी आएगी 500 एम है, तीसरी आएगी 300 एम है, फोर्थ आएगी आपकी 100 एम है और फिफ्थ हम लेंगे 50 एम है। अब इन पांचों मशीन पर अगर आप वर्क कर रहे हैं तो आप Factor क्या रखेंगे, सबसे पहले समझाएंगे Kvp और उसके साथ साथ MS। अगर 800 एम ए की मशीन पे एक्सएल, एक्सएल मतलब साइज के अकॉर्डिंग जैसे जैसे साइज बॉडी का आता है उस हिसाब से आपको Factor रखना है। अगर हम यहाँ पे एक्सएल लें तो यहाँ पे जैसे कि किसी के बॉडी जो थिकनेस है Cervical spine में नॉर्मल बोले कि 72 या 80 प्लस की वेट है, उनसे ज़्यादा नॉर्मल वो एक्सेल साइज में कन्वर्ट होते हैं। आपको एक आइडिया पता चल जाएगा कि आप कौन से आइडिया पे आपको देना है। लार्ज मतलब कोई मीडियम से थोड़े से बड़े आ रहे हैं वो लार्ज हो गए, मीडियम आ गए, बेबी जो छोटे बच्चे होते हैं बेबी से थोड़े से जो बड़े होते हैं एक्सेस होते हैं, उससे जो थोड़े से बड़े जो स्मॉल होते हैं, फिर जो एम है मीडियम होते हैं, फिर लार्ज होते हैं, फिर एक्सेल होते हैं और डबल एक्सेल भी होते हैं। तो एक्सेल में जो 800 एम ए की आपके Cervical spine पे जो Factor रखेंगे Kvp, वो नॉर्मल में आप यूज करिए 66 का, और इसके साथ साथ जो MS रखेंगे वो रखेंगे आप 16। यहीं पे अगर हम लार्ज की बात करें तो यहाँ पे आप यूज करिए 64 और जो इसमें MS रखेंगे वह रखेंगे 12। मीडियम में बात करें तो आप 60 यूज करिए और 60 के साथ रखेंगे 10 MS का यूज। इसके बाद अगर हम स्मॉल की बात करें Cervical spine में तो 57 यूज करिए और यहाँ पे जो आप इसमें MS रखेंगे सेम रखेंगे 10। यहाँ पे अगर स्मॉल से थोड़े से छोटे कोई भी पेशेंट है तो उसमें जो यूज करेंगे 52 का आप करिए और इसके साथ जो MS रखेंगे उसका आप यूज करिए नॉर्मल में 8 या हम बोले तो 6 भी आप यूज उसमें कर सकते हैं। सेकंड पॉइंट, अगर बेबी का x ray कर रहे हैं किसी, या तो पीए व्यू में तो बेबी का होगा नहीं x ray, तो बेबी का अगर x ray आप नॉर्मल में करेंगे तो या तो आप सुपाइन में करेंगे x ray टेबल के ऊपर, तो वहाँ पे क्या होगी, जो एफएफडी होगी वैसे ही कम हो जाएगी। जैसे अगर आप ये सब नॉर्मल में पीए व्यू में करते हैं, एक सपोज हम यहाँ पे साइड में लिखते हैं PA view, PA view that means posterior anterior, जो आप इरेक्ट पोजीशन में करवाते हैं। अगर हम यहीं पे बोले नॉर्मल में, यहाँ पे एपी व्यू भी आपको करना होगा, लेकिन यहाँ पे हम एक पॉइंट समझा रहे हैं, अगर आप इरेक्ट पोजीशन में करवाते हैं x ray और दूसरी होती है सुपाइन में करवाने जा रहे हैं, तो सुपाइन में कंडीशन के हिसाब से करवाए जाते हैं। जैसे कि कोई अगर ट्रोमा पेशेंट है, कोई एक्सीडेंटल पेशेंट है, तो उन्हें क्या होगा, एक्सरे टेबल के ऊपर हमें Cervical spine के एक्सरे करवाने होंगे, वहीं पे हमें एपी भी करवाना होगा और वहाँ पे हमें लेटरल भी करवाना होगा। तो नॉर्मल में अगर हम एक बच्चे की बात करें, छोटे बच्चे की, तो वहाँ पे नॉर्मल में मोस्टली केस में सुपाइन पोजीशन में ही होता है और सुपाइन में करा भी जाता है। तो यहाँ पे एक दो परसेंट होता है इरेक्ट में करवा दे, लेकिन सुपाइन में होता है क्योंकि बच्चे क्या होते हैं हिल, हिलते डुलते ज़्यादा है, तो उन्हें स्टेबल करने के लिए एक जगह चाहिए। तो बेबी के एक्सरे करते समय सुपाइन में आप नॉर्मल में जो इसकी एफएफडी जो यूज करेंगे, एफएफडी तो रखिए आप इसमें 32 इंच रख दीजिए, और जो बेबी का एक्सरे करेंगे जो इसमें Factor रखेंगे Kvp रखिए आप इसमें 42, और एमएस का यूज करेंगे ओनली 5 या 6 का यूज करिए सिर्फ ओनली एमएस का। ये हो गया आपका एक 800 एम ए का चार्ट। 800 एम ए में छियासठ सोलह छियासठ Kvp, सोलह एम एस, लार्ज में चौंसठ Kvp, बारह एम एस, साठ Kvp, दस M S, fifty seven K V P, दस M S, fifty two K V P, eight या सिक्स आपकी एम एस, बेबी में forty two K V P and five और six M S. F F D thirty two inch normal में बेबी के लिए या किसी पे भी रख सकते हैं, लेकिन ऑलमोस्ट जो हमारी अकॉर्डिंग होनी चाहिए वो या तो आप 38 रखिए या 40 इंच की एफएफडी का यूज करिए। 40 इंच ओनली या आपकी सुपाइन जो वर्टिकल रहे, अगर यहीं पे आप एपीयू कर रहे हैं तो एपीयू में आप इसे थोड़ा सा इंक्रीज करके 56 इंच या 58 इंच के बीच में इसका डिस्टेंस रख सकते हैं। जैसे आप एक चेस्ट एक्सरे करवाते हैं तो चेस्ट एक्सरे में जो आपकी एफएफडी होती है पीए व्यू में वो होती है 72 इंच, तो उससे कम लाइए। जैसे जैसे आप Kvp को डिक्रीज करेंगे, इंक्रीज करेंगे, वैसे वैसे Factor कम होगा या बढ़ता चला जाएगा। एफएफडी पे भी डिपेंड होता है और थिकनेस पे भी डिपेंड होता है। 500 एम ए पे सेम पोजीशनिंग कर सकते हैं। 500 पे क्या करेंगे, नॉर्मल में अगर एक वर्ड बोले तो यहाँ पे जो 66 है यहाँ पे 65 यूज कर दीजिए और यहाँ पे 16 या 18 का यूज कर सकते हैं। यहीं पे अगर लार्ज है तो वहाँ पे आप 66 रखिए और यहाँ पे 17 या 15 का यूज करिए। यहाँ पे अगर मीडियम है तो 66 रखिए और जो एमएस का यूज करेंगे 15 रखिए। स्मॉल है तो स्मॉल में क्या करेंगे 62 रखिए और जो एमएस का यूज करेंगे 500 के एम एम ए की मशीन पे 15 रखेंगे। एक्सेस में 60 रखिए, 16 या 58 रखिए और इसके साथ साथ जो एमएस का यूज करेंगे वो 13 या 15 रखिए। बेबी के एक्सरे में नॉर्मल में अगर आप 500 एम ए पे कर रहे हैं तो 56 रखिए और जो एमएस का यूज करेंगे वो 10 या 8 का यूज करिए। इसके साथ साथ अकॉर्डिंग जो आप Factor रखते हैं उस Factor को भी रखिए। एक ये न्यू जैसे हम नए नए सीखते हैं तो ये एक आइडिया के लिए जैसे जैसे आपके पास एक्सपीरियंस आएगा। सपोज एक एग्जांपल देते हैं, जैसे कि आपने अपने डिपार्टमेंट में कहीं पे आप वर्क कर रहे हैं, आपने 50 एक्सरे करे, यहाँ पे आपने 50 एक्सरे करे तो आपके पास सिर्फ 50 एक्सरे का एक्सपीरियंस है।
लेकिन यहाँ पे आपको 50 तरीके से आएगा। जैसे ही आने वाले टाइम में जैसे जैसे एक्सरे करेंगे, यहीं पे आपने क्या करें 500 एक्सरे करें तो 500 एक्सरे का एक्सपीरियंस आएगा। तो ये 50 और 500 में डिफरेंस तो है ना, साढ़े चार सौ का, तो आपके पास साढ़े चार सौ का ज़्यादा डिफरेंस है, तो साढ़े चार सौ तरीके और भी ऐड है, उसके हिसाब से अपने Factor को आप सेट करते रहिए और जैसे जैसे आप एक्सपीरियंस सीखेंगे उस हिसाब से बेटर जितने एक्सरे करेंगे उतनी ज़्यादा आपको Kvp और MS के जो डाउट है वो पूरे के पूरे आपको अपने आप समझ में आ जाएंगे। आने वाले टाइम में हम एक इसका पूरा का पूरा फॉर्मूला बता देंगे कि इसे निकाले कैसे जाते हैं, किस पे डिपेंड होती है, वो आने वाले टाइम में वीडियो जरूर बनेगी। अब बात करते हैं 300 MA की मशीन पे। 300 MA की मशीन पे ऑलमोस्ट एक ही में हम कन्वर्ट कर दे रहे हैं। नॉर्मल में अगर आप 300 MA की मशीन पे वर्क कर रहे हैं तो एक एवरेज रखिए 50 टू 68 तक के बीच में Kvp use करिए, और जो MS का यूज करेंगे वहां पे नॉर्मल में आप 10 टू 25 या हम बोले 25 को आप माइनस करके 28 के बीच में करिए, लेकिन 28 कभी नहीं यूज करनी आपको, 20 जो ऑलमोस्ट सबसे ज़्यादा यूज होगी 300 MA पे वो आप 62 या 65 करिए, या इसके साथ जो MS बोले वो 13 या 16 का यूज करिए। 100 MA की मशीन पे अगर आप वर्क करने जा रहे हैं तो इसमें ऑलमोस्ट 50 टू 66 के बीच में यूज करिए, और MS का यूज बोलें सेम आपका इसमें 8 टू 26 के बीच में यूज करिए। ऑलमोस्ट जो एक एवरेज बताया यहाँ पे एक एवरेज 63 होगी, और जो MS use होगी वो आपकी 15 या 18 का यूज कर सकते हैं। यहीं पर अगर 50 100 mm में क्या होगा, थोड़ा सा और इंक्रीज कर दीजिए। जैसे अगर यहाँ पे एक नॉर्मल बताया, यहाँ पे 48 टू 63 नॉर्मल में 63 थ्री तक रखिए, और MS का जो यूज करेंगे वो 8 टू 26 तक। यहाँ पे अगर 50 100 MA की मशीन ऑलमोस्ट अब कहीं बहुत कम रेयर केस में दिखाई देगी, अगर फिर भी है तो वहाँ पे आप जो MS है वहाँ पे 63 रख दीजिए Kvp, और इसके साथ MS होगा उसे आप 16 या 18 का यूज करके एक्सरे कर सकते हैं। यहाँ पे एक और पॉइंट समझाने जा रहे हैं, जैसे कि ये चार्ट में थोड़ा डिफरेंस आपको दिख सकता है। जो ये चार्ट है ये ऑलमोस्ट जो है 40 इंच के हिसाब से है या 36 इंच के हिसाब से भी इंक्लूड है। जैसे कि आप बोलेंगे, आप आपने करा एक एग्जाम्पल के लिए आपने करा 65 इंच पे करा और आपने एक Kvp दिया एफएफडी जो बेबी पे दिया आपने 42 5, तो बोलेंगे एक्सरे क्लियर नहीं आ रहे, तो यहाँ पे क्या होगा ये थोड़ा सा इंक्रीज हो जाएगा, यहाँ पे 45 हो जाएगा। अगर जैसे ही 40 है, 40 इंच से कन्वर्ट नीचे की साइड करते हैं 32 इंच या 30 इंच पे, तो ये क्या होगा 40 भी हो सकता है, 45 भी हो सकता है, थिकनेस अकॉर्डिंग होगा जिस हिसाब से थिकनेस होगी। ये था एक chart factor of cervical spine का। I hope आपके सारे डाउट इसमें क्लियर हो गए होंगे। यहाँ पे एक छोटा सा पॉइंट और ऐड करने जा रहे हैं। नॉर्मल में दो होती है, पहली होती है आपकी वर्टिकल और दूसरी होती है हॉरिजॉन्टल। यहाँ पे vertical and horizontal, vertical use होती है नॉर्मल में 40 इंच मानी जाती है, यहाँ पे हम 40 इंच कन्वर्ट कर दे रहे हैं। और जो हॉरिजॉन्टल होती है वो नॉर्मल में आपकी 50 इंच टू यहाँ पे होगी आपकी नॉर्मल में सिक्सटी सेवेंटी टू इंच तक रख दीजिए, लेकिन सेवेंटी टू इंच नहीं यूज होती। नॉर्मल में यहाँ पे जो एक एवरेज में यूज होगी वो आपकी फिफ्टी फाइव या फिफ्टी सिक्स में यूज हो जाती है। यहाँ पे एक चार्ट था आठ सौ एम है, पाँच सौ एम है, तीन सौ एम है, सौ एम है, पचास एम है। आठ सौ एम ए पे यहाँ पे एक साइज लिखे हुए हैं, जिस साइज के आपके पास एक्सरे आ रहे हैं उस हिसाब से आपको सेट करना है। अकॉर्डिंग जिस हिसाब से एफ एफ डी रख रहे हैं, जिस हिसाब से आपकी नॉर्मल में थिकनेस होगी। और जो कैसेट का यूज़ करेंगे Cervical spine में, वहाँ पे या तो आप टेन बाई ट्वेल्व इंच का करिए या नहीं है दूसरे पॉइंट में आप वहाँ पे एट बाई टेन इंच की कैसेट का यूज कर सकते हैं। तो ये आज की एक Cervical spine के Factor के रिगार्डिंग वीडियो थी। पूरे के पूरे डाउट आई होप क्लियर हो गए होंगे। अगर फिर भी कोई डाउट है या कोई इसमें कमी रह गई तो आप कमेंट में एक पॉइंट जरूर बताना, उसे नेक्स्ट वीडियो में हम उसे कवर करके एक वीडियो जरूर लाएंगे। मिलते हैं एक नए वीडियो में नए।